यहाँ जो बच्चे आते हैं वो 12th से कहीं ज़्यादा क्या नाम है स्टडीज़ के होते हैं और उनसे कहीं ज़्यादा एज के होते हैं। तो मुझे अपेक्षा है कि सरकार जल्द से जल्द।
डेली लगाते हैं यहाँ पे।
हाँ।
क्या नाम है दोबारा बताना?
शिवम।
मेरा नाम कॉपी कर लिया यार आपने।
PCS की तैयारी।
ये बताइए अभी यहाँ का माहौल कैसा है?
ठीक है, नॉर्मल है।
सारी नहीं ओपन हुई, कुछ कुछ ओपन हो गई।
ऑफलाइन खुले हैं कुछ 2-3 कोचिंग।
धीरे धीरे चालू हो रहे हैं, लगे आ रहे धीरे धीरे।
दोस्तों आप देख सकते हैं जहां मैं खड़ा हूं उसके पीछे कई सारे बैनर लगे हुए हैं। बैनर के बारे में मैं अगर आपको बताना चाहूं तो यहां पे एक लगा है reasoning special by Vikramjeet sir, और इसमें लिखा है कि 9:30 बजे से लेकर के 11 बजे तक और 10 फरवरी से लेकर 11 फरवरी इनकी क्लास शुरू होने की आशंका है। के बराबर में एक और बैनर लगा हुआ है यहाँ पे क्रिस्टोफर सर का, उसमें बताया गया है कि 24 फरवरी से लेकर के 3 मार्च के बीच में उनकी ऑफलाइन क्लास शुरू हो जाएंगी क्रिस्टोफर सर की। उसके ऊपर एक और बैनर लगा हुआ है एग्जामपुर का, और उसके पीछे एक और लगा है परवल एकेडमी का, जिसका हमने आपको पहले ही बताया था कि उस पर क्या लिखा है, कब से शुरू होनी है या नहीं होनी है। तो आप देख सकते हैं ऐसे ही बैनर अब जगह जगह नज़र आने लगे हैं और कहीं ना कहीं लोगों को भी ऐसा लगने लगा है कि बहुत जल्दी ही पहले जैसा माहौल होगा, बदलेगा। हम आपसे यही उम्मीद और आशा करते हैं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को शेयर भी करेंगे। जहां मैं खड़ा हूं उसके पीछे एक बहुत बड़ा जो होर्डिंग बोर्ड है वो लगा हुआ है एग्जामपुर का, और उस पर लिखा है under the guidance of Vivek sir offline batches, और जो है 15 फरवरी से उनके शुरू हो रहे हैं। और उसमें लिखा है शौर्य बैच SSC के लिए 9 बजे से लेके 12 बजे तक चलेगा। और उसके नीचे लिखा है कि परमवीर बैच जो है एयरफोर्स के लिए X and Y group के, वो 12 बजे से लेकर के 3 बजे तक चलेंगे। हाँ, ये जो होर्डिंग बोर्ड आपको दिखाया ये एग्जामपुर का था और उस पर जो लिखा था वो हमने आपको बता दिया है। आगे चलेंगे और चीज़ें आपको दिखाएंगे कि क्या क्या यहाँ पे न्यू हो रही हैं या फिर होने वाली हैं। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए। तो दोस्तों हम आ चुके हैं आगे, और आगे आप देख सकते हैं जो यहाँ पे लॉकडाउन में बहुत सारे कोचिंग ऑफलाइन चलना बंद हो गए थे, अभी भी कहीं ना कहीं बंद हैं। एक दो कोचिंग खुले हुए हैं शायद, बाकी सभी बंद है। और जो होर्डिंग बोर्ड है कोचिंग के वो भी बहुत सारे कोचिंग के फट गए थे, नज़र नहीं आ रहे थे, लेकिन अब कहीं ना कहीं नए लगने लगे हैं और ऐसी उम्मीद और आशा की जा रही है कि जल्द खुल जाएंगे, पहले जैसा माहौल होगा। तो आप देख सकते हैं कि हम जहां खड़े हैं उसके पीछे बहुत सारे कोचिंग हैं। यहाँ पे कोचिंग का पूरा हब है UPSC का और SSC का। तो यहाँ कुछ लोग मौजूद हैं, हम उनसे भी जानना चाहेंगे। आप देख सकते हैं, सबसे पहले जानेंगे। नमस्कार अंकल जी, क्या नाम है आपका अंकल जी?
नमस्कार जी, नमस्कार। बालकिशन नाम है।
अंकल जी ये बताइए, यहाँ पे जैसे कि लॉकडाउन हुआ था तो बहुत सारे कोचिंग यहाँ चलते थे, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ रहती थी, तो क्या अब धीरे धीरे वैसा माहौल दोबारा से बनने लगा है या नहीं?
नहीं देखिए, अभी तक दिल्ली गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कोई इंस्ट्रक्शंस आए नहीं है जिसकी वजह से कोचिंग जो है वो सुचारू रूप से चल सके।
मैं कहना चाहूँगा कि स्टूडेंट्स फिर भी आ रहे हैं, पेरेंट्स भी कहीं ना कहीं एग्री कर रहे हैं, उसके बावजूद प्रशासन और सरकार जो है इस मुद्दे को जो है गंभीरता से नहीं ले रही। जब डिफरेंट डिफरेंट फील्डों को खोल दिया गया है, रेस्टोरेंट खोल दिए गए हैं, सिनेमा खोल दिए गए हैं, ठेके बहुत पहले खोल दिए थे, लेकिन शिक्षा जगत में अभी तक भी इस प्रकार का प्रस्ताव सरकार ने नहीं दिया है। अगर दिल्ली गवर्नमेंट की स्कूल की बात करें तो 9th से लेकर 12th तक की स्कूलें खोल दी गई हैं। यहाँ जो बच्चे आते हैं वो 12th से कहीं ज़्यादा क्या नाम है स्टडीज़ के होते हैं और उनसे कहीं ज़्यादा एज के होते हैं। तो मुझे अपेक्षा है कि सरकार जल्द से जल्द इसको खोले और ये जो कोचिंग संस्था है जहाँ से IAS और UPSC के कैंडिडेट्स सेलेक्ट होते हैं, उनका भी जो भविष्य जो काफ़ी एक साल से बंद है वो नए दिशा की ओर अग्रसर हो।
अंकल जी, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि यहाँ पे लगभग सभी कोचिंग ऑफलाइन खुल गए हैं, क्या ऐसा हुआ है?
देखिए, कुछ एक कोचिंगों ने ऑफलाइन का प्रयास ज़रूर किया है और वो वनडे कंपटीशन में किया है। UPSC के लेवल के ऊपर जो कोचिंग संस्थाएं हैं उन्होंने अभी ऐसा कोई गंभीर प्रयास नहीं किया है। कुछ कोचिंग संस्थाओं ने अपना हल्का फुल्का जो है सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए और कोचिंग शुरू करी है, लेकिन अभी भी उनके पास में पर्याप्त संख्या नहीं है और साथ ही साथ ये जो जिन्होंने ओपन किया है वो सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ध्यान रख रहे हैं।
जो बच्चे कहीं ना कहीं घबराए हुए हैं, जिनके माँ बाप कह रहे हैं बच्चे तो जाना चाहते हैं, अभी यहाँ पे आना चाहते हैं, लेकिन उनके घर वाले कह रहे हैं कोरोना बहुत है, तो क्या ऐसा यहाँ पे कोरोना का डर है?
देखिए, पेरेंट्स को अगर इस प्रकार की समस्या होती या इस प्रकार के कोई विचार होते तो बहुत सारे बच्चे यहाँ रह रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, यहाँ आ चुके हैं, चाहे यूपी हो, चाहे बिहार हो, चाहे हरियाणा हो, चाहे राजस्थान, यहाँ पर बहुत सारे बच्चे रह रहे हैं। अगर जब पेरेंट्स को कहीं प्रॉब्लम होती तो वो अपने घर से यहाँ भेजते किस लिए? वो यहाँ आए थे कोचिंग लेने के लिए, दिशा निर्देश लेने के लिए, लेकिन तथाकथित परिस्थितियों के अंदर जब कोचिंग नहीं खुले हैं तो वो निराश हैं और वो अपने उज्जवल भविष्य की कामना कर रहे हैं कि जल्द से जल्द कोचिंग में खुले और सुचारू रूप से जो है फिर से उनका शिक्षा और अध्ययन और अध्यापन शुरू हो।
तो दोस्तों, हमने यहाँ पे एक अंकल जी मौजूद थे, उनसे बात की है और उन्होंने जो कहा बेहद ही अच्छा कहा। धन्यवाद अंकल जी। आगे की तरफ हम चलेंगे और आपको दिखाएंगे कि अभी यहाँ का माहौल कैसा है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं इधर से और आगे आपको दिखाते रहेंगे कि अभी यहाँ का माहौल कैसा है। टाइम अभी यहाँ पे हुआ है 8:13 हो चुके हैं। हम लगातार आगे चलेंगे और आपको दिखाएंगे आगे का माहौल कैसा है। शिवा आइए आगे, आगे आपको दिखाएंगे कि अभी कैसा माहौल है। यहाँ सुबह का टाइम है और कहीं ना कहीं यहाँ पे पहले बहुत ज़्यादा भीड़ रहती थी और आप अभी देख सकते हैं बिल्कुल खाली है। यहाँ पे बच्चे नज़र नहीं आ रहे हैं बिल्कुल भी। इधर आप देख सकते हैं कोचिंग के जो होर्डिंग बोर्ड हैं ऊपर दिखाई है, होर्डिंग बोर्ड जो हैं नज़र आने लगे हैं नए नए। आगे की तरफ चलते हैं। अगर इधर की बात की जाए तो इधर दिखाइए बिल्कुल खाली नज़र आ रहा है इधर भी। और ये इस लाइन में भी बहुत सारे कोचिंग हैं और इधर भी अभी खाली नज़र आ रहा है। आगे की तरफ चलते हैं दोस्तों कि यहाँ का माहौल कैसा है। और इधर दिखाइए एक बार आप, इस लाइन में भी बहुत सारे कोचिंग, इस लाइन में भी बहुत सारे कोचिंग सेंटर हैं दोस्तों। आगे की तरफ चलते हैं, आइए शिवा आपको दिखाएंगे।
कि अभी यहाँ का माहौल कैसा है। ये होर्डिंग बोर्ड भी आप देख सकते हैं, न्यू न्यू होर्डिंग बोर्ड अब लगने लगे हैं। इसी उम्मीद और आशा के साथ ऐसा जताया जा रहा है। इधर आप देख सकते हैं इस पे लिखा है new offline batch start for SSC CGL CPO CHSL 3 फरवरी। 3 फरवरी से इनके बैच स्टार्ट हो रहे थे। <clears throat> 3 फरवरी से इनके बैच स्टार्ट हो रहे थे। टाइमिंग इनकी है 9:30 से 12 बजे तक। आगे की तरफ चलते हैं, इधर भी ऊपर इनका ही बोर्ड लगा हुआ है। आगे चलते हैं, आगे आइए शिवा, आगे की तरफ चलते हैं। इधर इधर आ जाते हैं। आगे एक अंकल जी खड़े हैं। नमस्कार अंकल जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार। राम मेहर है जी।
अंकल जी ये बताइए, क्या यहाँ पे जो ऑफलाइन कोचिंग है सभी खुल गए हैं?
सभी नहीं खुले, 15 तारीख के बाद सारे खुल जाएंगे।
कुछ लोग ये कह रहे हैं कि सभी ऑफलाइन कोचिंग खुल गए।
नहीं नहीं, अभी नहीं खुले जी, अभी नहीं।
और माहौल कैसा है अभी यहाँ का?
माहौल अब ठीक चल रहा है,
जैसे पहले बच्चे थे वैसे अब धीरे धीरे माहौल बनने आने लगे।
आने लगे बच्चे, आने लगे हैं और जैसे पहले था ऐसे ही भरपूर हो जाएगा काम यहाँ।
कोरोना का डर कितना है यहाँ भी?
अब डर नहीं है कोरोना का।
चलिए दोस्तों आगे चलेंगे हम। धन्यवाद अंकल जी। आगे आपको दिखाएंगे। इधर आ जाइए शिवा, इस साइड आइए, इधर आ जाइए। इधर आप देख सकते हैं बहुत सारे होर्डिंग बोर्ड। देखिए आप होर्डिंग बोर्ड न्यू न्यू नजर आने लगे हैं। ऊपर दिखाइए शिवा अच्छी तरीके से, पूरे जो होर्डिंग बोर्ड हैं कहीं ना कहीं नए नजर आने लगे हैं। हम आगे की तरफ चल रहे हैं। इधर ही आप देख सकते हैं कैसा है माहौल। और सामने का भी आप देख सकते हैं, सामने लगा है ध्येय IAS, ठीक है, सामने ध्येय IAS का होर्डिंग बोर्ड लगा है। और इधर आप देख सकते हैं कितने जो होर्डिंग बोर्ड हैं वो लगने ही लगे हैं पहले जैसे। आगे और चलते हैं और कुछ भाई मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। नमस्कार भाई, क्या नाम है आपका?
नमस्कार भाई। संदीप तिवारी।
संदीप भाई, आप यहाँ क्या करते हैं?
जॉब।
जॉब करते हैं। संदीप भाई ये बताइए अभी यहाँ का माहौल कैसा है?
खाली है।
कुछ लोग कह रहे हैं सभी कोचिंग ऑफलाइन खुल गए हैं, ऐसा हुआ क्या?
नहीं, अभी नहीं।
आपका नाम क्या है भैया?
आशुतोष पांडे।
आप क्या करते हैं यहाँ?
जॉब करता हूँ मैं भी यहाँ।
ये बताइए यहाँ का माहौल आपको कैसा लग रहा है कि पहले जैसा होने लगा है, धीरे धीरे बदलने लगा है क्या?
नहीं, अभी तो ऐसा फ़िलहाल तो कुछ भी नहीं है।
ऑफलाइन कोचिंग का कह रहे हैं लोग कि बहुत सारी खुल गई हैं।
हाँ, खुल रही हैं कुछ कोचिंग्स में, बच्चे ने आना शुरू भी कर दिया, बाकी देखते हैं आगे जैसा भी होता है।
चलो भाई का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे चलेंगे दोस्तों। और इधर आप देख सकते हैं अंशुल बुक शॉप है ही। और आपको अगर दिखाना चाहें तो इधर आ जाइए शिवा, इधर आओ, इधर आओ, इधर से दिखाइए। यहाँ पे जो एग्जामपुर का जो इंक्वायरी ऑफिस है वो यहाँ पे खुल चुका है। अगर इधर का आपको दिखाना चाहें तो आप देख सकते हैं एग्जामपुर का जो इंक्वायरी ऑफिस है वो खुल चुका है, ठीक है। और ऊपर बहुत सारे होर्डिंग बोर्ड लगे हुए हैं कोचिंग के। आगे चलेंगे, आगे आपको दिखाते हैं कि अभी यहाँ कैसा माहौल है।
सामने आप देख सकते हैं जो बतरा सिनेमा है उस पर भी काफ़ी सारे होर्डिंग बोर्ड लगने लगे हैं, जैसे सक्सेस इंडिया स्टडी सर्कल का है, उसके बाद में एक प्रयास का है, प्रयास कोचिंग सेंटर का है, उसके बाद में अजंता IAS का है। आ जाइए आगे आइए शिवा। बहुत सारे होर्डिंग बोर्ड जो है न्यू न्यू लगने लगे हैं। सामने आप देख सकते हैं परवल का लगा हुआ है, परवल अकेडमी है, और भी हैं यहाँ काफ़ी सारे। यहाँ एक भाई हैं, इनसे ही जान लेते हैं, अग्रवाल पोहा सेंटर वाले। नमस्कार भाई, क्या नाम है आपका?
जी भैया, मेरा नाम शिवम।
डेली लगाते हैं यहाँ पे।
हाँ, शिवम।
क्या नाम है दोबारा बताना? मेरा नाम कॉपी कर लिया यार आपने। ये बताइए अभी यहाँ का माहौल कैसा है? जैसे लॉकडाउन हुआ था तब कैसा था और अब कैसा है?
हाँ, अभी तो काफ़ी फ़र्क आया है इसमें।
क्या बच्चे वापस आने लगे हैं?
हाँ,
जैसे लॉकडाउन से पहले थे भीड़ भाड़ वैसी होने लगी है अब या नहीं?
थोड़ी थोड़ी हो रही है भीड़।
क्या कोचिंग ऑफलाइन खुल गए हैं सभी?
हाँ, एक आधी खुल गई है अभी।
पूरे नहीं खुले?
अभी थोड़ी देर में खुल जाएंगी अभी।
यहीं लगाते हैं डेली?
हाँ,
कितने कैसे देते हैं? तोल तोल के देते हैं ऐसे अंदाजा से?
15-20। नहीं, अंदाज़ा से।
चलिए धन्यवाद भाई का। और अगर आप आते हैं सुबह सुबह तो ज़रूर खाइए, बहुत अच्छा बनाते हैं भाई। अग्रवाल पोहा सेंटर नाम है इनके, जो बनाते हैं। इधर एक भाई और मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हमने आपको दिखा दिया है यहाँ पे अभी कैसा माहौल है। नमस्कार भाई।
उसका
भाई पपीता खा रहे थे, डिस्टर्ब तो नहीं हुए?
हम्म।
क्या नाम है आपका?
जय कृष्ण।
आप यहाँ क्या करते हैं?
पीसीएस की तैयारी।
ये बताइए अभी यहाँ का माहौल कैसा है?
ठीक है, नॉर्मल है।
जैसे बच्चे बहुत सारे चले गए थे लॉकडाउन में, क्या अब धीरे धीरे वो वापस आने लगे हैं?
हाँ, तो धीरे धीरे नॉर्मल सिचुएशन हो रही है।
और कोचिंग का यहाँ पे लोग कह रहे हैं कि ऑफलाइन सभी खुल गई हैं, क्या ऐसा हुआ?
अभी पूरी तरह नहीं खुली, अभी आधी खुली है।
और कोरोना का डर कितना है?
अब लगभग ख़त्म होने वाला है। डर तो यही है कि अब बस वो नाम मात्र के लिए रह गया।
आप किसी कोचिंग से कर रहे हैं या सेल्फ स्टडी?
कोचिंग।
कौन सा कोचिंग से?
Front line.
आपका नाम क्या है अंकल जी?
मेरा नाम पीतम है जी।
आप यहीं पे डेली पपीता बेचते हैं सुबह सुबह?
हाँ जी, डेली बेचता हूँ ना।
डेली बेचते हैं ना? देख लेना, बहुत सारे बच्चे आएंगे लेने।
हाँ बिल्कुल।
भाई जो भी बच्चे mukherjee nagar में रहते हैं और हमारा वीडियो देखते हैं, एक बार सुबह सुबह अगर आप इधर आते हैं तो आ सकते हैं, यहाँ आपको पपीता मिल जाएगा। कितने रुपए किलो है पपीता?
40 रुपये किलो दिया है।
ये बताइए अभी यहाँ का माहौल कैसा है? क्या पहले बहुत सारी भीड़ रहती थी बच्चों की, वैसी है अभी?
अभी तो नहीं है इतने, धीरे धीरे नॉर्मल हो रहा है, बढ़ रहा है।
और कोचिंग ऑफलाइन खुले हैं अभी या नहीं?
ऑफलाइन भी चल रही है और ऑनलाइन भी चल रही है।
ऑनलाइन ज़्यादा चल रही है। भाई ये बताइए, क्या जैसे कि बड़े बड़े कुछ कोचिंग हैं, बच्चे जानना चाहते हैं, क्या वो ऑफलाइन खुल गए हैं?
हाँ, यूपीएससी वगैरह की कोचिंग में बहुत सी ओपन हो गई हैं, लेकिन अभी 100% ओपन नहीं हुई। कुछ कुछ जैसे दृष्टि खुल गया है और विजन भी ओपन हो गया है। अब कुछ दिनों से बैच भी नए स्टार्ट होने वाले हैं उसके भी।
दृष्टि खुल गया है?
हाँ शायद, क्योंकि दृष्टि यहाँ पे ऑफिस है आगे, उस पर एक दिन बुला रहे थे उसके लिए, डेमो वगैरह के लिए, तो I think open हो गया है।
तो दोस्तों हम आगे की तरफ चलेंगे और आपको दिखाएंगे। इधर आप देख सकते हैं चंदन फोटो स्टेट हैं और काफ़ी सारी बुक्स की जो दुकान है वो है यहाँ पे। और अगर इधर आपको दिखाना चाहें तो परमल एकेडमी का एक लगा है यहाँ पे होर्डिंग बोर्ड, उस पर लिखा है special offline batch start math के स्पेशल, और इसमें लिखा है SP Pandey sir पढ़ाएंगे, जानिए। और यह भी लिखा है कि जानिए 200 में से 200 अंक प्राप्त करने का राज राहुल से। और इनके जो ऑफलाइन बैच शुरू होने हैं वो होने हैं 9 फरवरी से, ट्यूसडे से 11 बजे से। इधर आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है फ्रंट लाइन GS special. यहाँ पे एक होर्डिंग बोर्ड और लगा है छोटा सा, उस पर लिखा है front line GS special basic to UPSC prelims offline online classes available, 5 demo classes. और इनकी जो स्टार्ट होंगी ऑफलाइन वो होंगी 9 फरवरी से, टाइमिंग रहेगा 8 बजे। और नया बैच स्टार्ट होगा 16 फरवरी से, टाइमिंग रहेगी 12:30 बजे। और इसमें जो है सुशांत सर हैं और फीस का इन्होंने बोला है 8,500। और इधर देख सकते हैं आप Ankul sir English classes CGL CPO CHSL और CDS NDA bank PO inquiry office है यहाँ पे इनका। और यहाँ पे अंकुल सर का है इंग्लिश का। और बहुत सारे कोचिंग है ऐसे ही तमाम, हम आपको लगातार दिखा रहे हैं और दिखाते भी हैं। उसके बाद में इधर आप देख सकते हैं एक जो प्रयास कोचिंग सेंटर है उसका ऑफिस भी है इधर। और अगर आगे की बात करें तो आगे का माहौल आप देख सकते हैं अभी कैसा है कि ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं है। यहाँ एक दुकान भी है आपका।
अनुज कुमार।
अनुज भाई आप क्या करते हैं यहाँ,
मैं अभी प्रिपरेशन कर रहा हूँ यूपीएससी।
कहाँ से आए हुए हैं आप?
मैं रायबरेली से, यूपी से।
ये बताइए अभी यहाँ का माहौल कैसा है?
यहाँ का माहौल ठीक ही है, अब लड़के आने लग गए हैं, कोचिंग भी स्टार्ट हो गई हैं।
लगभग कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सभी कोचिंग ऑफलाइन शुरू हो गई, क्या ऐसा हुआ?
हाँ, अधिकतर सब ऑफलाइन ही शुरू हो गई हैं। इंडिविजुअल जितनी थी सारी नहीं ओपन हुई, कुछ कुछ ओपन हो गई हैं।
जैसे कि नाम,
जैसे ये फ्रंट लाइन है और क्रिस्टोफर सर है, पुनीत सर मैथ के लिए।
तो आपको ऐसा क्यों लगा कि दिल्ली में जाके तैयारी करनी चाहिए?
दिल्ली में ठीक है, यहाँ का माहौल अच्छा है पढ़ने का, तो मुझे लगा और लोगों से मैंने बात की तो इसलिए यहाँ पे आए।
आए तो चलिए भाई से बात करके अच्छा लगा, thank you भाई।
ठीक, thank you. कौन चैनल भाई?
आज ये Shivam divakar YouTube चैनल है। दोस्तों इधर का हमने आपको दिखा दिया है। यहाँ दुकान वाले अंकल है वो कुछ कह रहे थे, उनसे जान लेते हैं यहाँ के बारे में पूछ रहे हैं। नमस्कार अंकल जी, कैसे हो?
नमस्कार। बढ़िया,
ये बताइए यहाँ का माहौल अभी कैसा है,
माहौल ठीक है।
क्या बच्चे आने लगे हैं तेज़ी से वापस?
आ रहे हैं, आने लगे हैं।
कोचिंग ऑफलाइन खुल गए हैं क्या?
ऑफलाइन खुले हैं कुछ 2-3 कोचिंग।
जैसे कोरोना का यहाँ डर कितना है?
बहुत कम है अब तो, यहाँ तो कोई अब नहीं है इस टाइम पे।
तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। एक अंकल जी और खड़े हैं, FM सुनने हैं शायद। नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
हाँ जी बोलो। विजय।
ये बताइए क्या यहाँ पे ऑफलाइन सभी कोचिंग खुल गए हैं?
नहीं, अभी नहीं खुले, वो धीरे धीरे चालू हो रहे हैं।
बच्चे वापस लौटने लगे या नहीं?
अभी नहीं लौटने लगे, आ रहे धीरे धीरे।
माहौल कैसा है यहाँ का?
माहौल तो ठीक है, मतलब वो वही कोरोना वाला भी सिस्टम कोई नहीं है, धीरे धीरे सब ठीक हो रहा है।
तो दोस्तों हमने आपको इधर का दिखा दिया है कि इधर कैसा माहौल था। आगे की तरफ चलेंगे और आगे का आपको दिखाएंगे। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए।